अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Farsha food fusion. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। आज जो हम डिश बनाएंगे वो बहुत ही कम मसाले से बनती है और टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी भी होती है, जो कि है Harees. ये एक Arabic Dish है और ये अरेबियन कंट्री में बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाती है। तो फिर चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। हमें चाहिए दो कप वीट यानी कि गेहूं। हमने इसे एक रात पहले ही पानी में सोक करके रख दिया था। ये कुछ इस तरह से दिखते हैं। आप चाहें तो होल वीट भी ले सकते हैं, यहाँ पर हमने पीसेस वाला लिया है। चिकन 300 ग्राम्स, कुछ गरम मसाले जिसमें से चार से पाँच लौंग, चार से पाँच इलायची और दालचीनी। इसके बाद हमें चाहिए एक मीडियम साइज़ अनियन और सॉल्ट। गेहूं को कुक होने में काफ़ी टाइम लगता है, इसलिए सबसे पहले हम इसे कुक होने के लिए रख देंगे। एक प्रेशर कुकर लें, उसे हाई फ्लेम पे रखें। उसके बाद इसमें ये सारा गेहूं ऐड कर दें। Harees एक बहुत ही पॉपुलर ट्रेडिशनल Arabic Dish है। ये वीट यानी कि गेहूं से बनती है और इसमें बहुत ही कम मसाले यूज़ होते हैं। आप इसे मटन, चिकन या फिर लैम्ब के मीट से भी बना सकते हैं। गेहूं को पूरी तरह से गलाना रहता है, इसलिए इसे चार से पाँच घंटे तक धीमी आंच पर पकाया जाता है। इसमें हम तीन कप पानी ऐड करेंगे, इसे बंद करके रख देंगे और इसे पकने देंगे। इसे हम इतना पकाएंगे जब तक गेहूं पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। चलिए अब दूसरी साइड पे चलते हैं। हम एक पॉट लेंगे, इसमें पानी ऐड कर देंगे। फ्लेम को हम हाई कर देंगे। इसके बाद हम इसमें ये स्पाइसेस सारे ऐड कर देंगे और जितना भी हमारा ये चिकन था 300 ग्राम्स इसमें हम ऐड कर देंगे और इसे ढक के रख देंगे बॉईल होने के लिए। चिकन अच्छे से बॉईल हो चुका है, चलिए इसे चेक कर लेते हैं। चिकन यहाँ पर हमारा अच्छे से गल चुका है। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। चिकन सारा स्पाइसेस के साथ बहुत अच्छे से बॉईल हो चुका है, जिससे इसमें स्पाइसेस की बहुत अच्छी सी स्मेल आ रही है। इस पानी को वेस्ट नहीं करना है, हम इसे यूज़ कर लेंगे। चलिए अब हम वीट को भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये पूरी तरह से गल चुका है। इसे इस तरह से स्पून की हेल्प से मैश कर लें। हमें इसे इतना पकाना है कि ये वीट पूरी तरह से गल जाए और एक थिक पेस्ट बन जाए। यहाँ पर जो ये बचा हुआ पानी है, हम इसी पानी में गेहूं को ऐड कर देंगे और इसे दोबारा से पकने रख देंगे। गेहूं को हमें इतना पकाना है कि ये इसका एक इस तरह का थिक पेस्ट बन जाए। अगर ये पेस्ट ना बन पाए तो इसे ठंडा होने पर आप चाहें तो इसे हैंड ब्लेंडर से या फिर ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से पेस्ट बना सकते हैं। इसमें और पानी ऐड कर दें और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दें।
कुछ देर तक इसे स्पून से ऐसे ही चलाते रहें। ये एक थिक पेस्ट बन चुका है, इसलिए इसे मिक्स होने में कुछ टाइम लगेगा। ये देखिए, अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। इसे लो फ्लेम पर ढककर रख दें। ये चिकन जो हमने बॉईल करके रखा था, ये ठंडा हो चुका है। फोक की हेल्प से हम चिकन को इस तरह से श्रेड कर लेंगे। चिकन पूरी तरह से बॉईल हो चुका है, इसलिए ये ईज़िली इस तरह से फोक से श्रेड हो जाएगा। इस तरह से ये पूरा चिकन श्रेड हो चुका है। अब इस चिकन को हम Harees में ऐड कर देंगे। Harees को लो फ्लेम पे रखें, ये जितना ज़्यादा पकेगा उतना ज़्यादा ये थिक होता जाएगा। आप चाहें तो बीच बीच में इसमें थोड़ा थोड़ा पानी भी ऐड करते रहें। इस तरह से इसमें हम चिकन ऐड करके पूरा मिक्स कर देंगे और इसे ढक करके रख देंगे, कुछ देर इसे पकने देंगे। तकरीबन 20 मिनट हो गए हैं, अब हम इसे एक बार चेक करेंगे। यहाँ पर हम इसमें नमक ऐड करेंगे। अपने टेस्ट के हिसाब से आप नमक ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर दें ताकि नमक पूरे में मिक्स हो जाए और इसे कुछ देर और पकने के लिए रख दें। पंद्रह मिनट हो गए हैं और अब हम इसे एक बार फिर चेक करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर ये ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। चिकन के रेशे भी इसमें पूरी तरह से मेल्ट हो चुके हैं और गेहूँ भी पूरा मेल्ट होके पेस्ट बन चुका है। और बस ये Harees हमारा रेडी हो चुका है। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। इसे और पकाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब हम इसे डिश आउट करते हैं। एक सर्विंग बोल लेंगे और उसमें Harees को निकाल लेंगे। अनियन को हमने फ्राई कर लिया है, जिससे हम Harees को गार्निश करेंगे। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को भी फ्राई करके उससे भी इसे गार्निश कर सकते हैं। आप इसे fry onion, fry dry fruits और ऑलिव ऑयल के साथ सर्व करें। ये रहा इसका फाइनल लुक। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, क्रीमी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। आप इसे मील के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।